नमस्कार, DIVY HOME से मैं फाल्गुनी आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूँ। जैसा कि आपको पता है 28 फरवरी से शुरू हो रहा हो गया है हम सब का मनभावन फागुन मास, जिसे FALGUN MASS भी कहते हैं, क्योंकि इस मास की पूर्णिमा फाल्गुनी नक्षत्र में होती है, इसे इसीलिए इसे फाल्गुन मास या फागुन मास बोला जाता है। भारत के उत्तर भाग में तथा बाकी के अन्य हिस्सों में ये ऑलरेडी शुरू हो चुका है तथा भारत के पश्चिम भाग में यह शुरू हो रहा है चौदह मार्च से लेके बारह बारह अप्रैल तक। तो आइए जानते हैं फाल्गुन मास में हम किस देवता की पूजा करें तथा फाल्गुन मास हिंदू पंचांग के अनुसार क्यों महत्वपूर्ण है इसकी चर्चा। लेकिन इससे पहले कि हम चर्चा आगे बढ़ाएं, रोज की तरह मुझे कमेंट बॉक्स में I love फागुन मास लिखिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें। फागुन मास हिंदू पंचांग का आखिरी महीना है। इस मास में एक और जहां बसंत ऋतु का प्रभाव रहने से प्रकृति अपने पूर्ण यौवन रूप में रहती है, पीली सरसों की खेत लहराती हुई तथा अनेक जगह पे प्रकृति अपने नव यौवना के रूप से प्रतीत होती है तथा दूसरी ओर अनेक तीज त्योहार आने से मनुष्य के जीवन में भी आनंद, उल्लास और नई ऊर्जा का संचार होता है। ऐसे में गर्मी की धीमी धीमी शुरुआत होती है। सुबह और शाम को हल्की गुलाबी ठंडी और दोपहर में गर्मी की धीरे धीरे शुरुआत, ये पूरा वातावरण में एक रूहानियत सी भर देती है और फागुन मास हम सब के लिए मनभावन मास बन जाता है। आइए जानते हैं फागुन मास में किस देवता की पूजा करें। आप सबको पता है कि हिंदू धर्म के अनुसार प्रत्येक मास में एक विशिष्ट देवी देवता की पूजा का विधान बताया गया है। इसके अनुसार फागुन मास में तीन देवताओं का पूजा करने का विधान बताया है। वो तीन देव है भगवान श्री कृष्ण। इस मास में भगवान श्री कृष्ण के तीनों रूप बालकृष्ण, युवा कृष्ण तथा गुरु कृष्ण की पूजा का विशेष विधान बताया गया है तथा शिव शक्ति भगवान श्री शंकर माता पार्वती के साथ की पूजा का विधान भी बताया गया है, क्योंकि इस महीने आ रहा है महाशिवरात्रि का महापर्व, जिसका वीडियो मैं आपको अलग से देने वाली हूँ। इसके साथ साथ इसी फागुन महीने में चंद्रदेव का जन्म हुआ था, इसीलिए पूरे मास यदि शाम के समय चंद्रोदय के समय आप, आप चंद्र का चंद्र को अर्घ्य देते हैं तो भगवान चंद्र आपके मन का कारक होने से मन के सारे अवसाद मिटा देते हैं। इस तरह से इन तीनों देव, देव, देवताओं की पूजा का विधान फागुन मास में बताया गया है। आइए जानते हैं फागुन मास का वैज्ञानिक महत्व हमारे जीवन में, क्योंकि फागुन मास ऋतु संधि ऋतु संधि में आता है। ऐसे में हमें पूरे फागुन मास के दौरान हल्के गर्म पानी या शीतल जल से स्नान करना चाहिए, अनाज कम से कम खाना चाहिए, फल फलादि ज़्यादा खाना चाहिए। इसके उपरांत हल्के अनाज जैसे होली में हम धानी, मुरमुरे आदि खाते हैं, वो हल्के अनाज खाए, खजूर का सेवन करें तथा फल फलादि खाए, मांस मदिरा आदि का सेवन इस दौरान नहीं करना चाहिए। आइए जानते हैं फागुन मास में आने वाले तीज त्योहार। सबसे पहले तो फागुन शुक्ल पक्ष की अष्टम अष्टमी को हम जानकी जयंती के रूप में मनाते हैं। इसी दिन माता जानकी यानी कि सीता का जन्म हुआ था। फागुन मास की चतुर्दशी तिथि को हम महाशिवरात्रि का महापर्व मनाते हैं, जिस दिन भगवान श्री शंकर और माता पार्वती का विवाह हुआ था। फागुन मास की कृष्ण द्वितीया के दिन हम फुलडोल उत्सव मना रहे हैं। इसे फुलेरा दूज भी बोला जाता है। इस दिन ज़्यादातर हिंदू हिंदू धर्म हिंदू धर्म के ज़्यादातर कृष्ण मंदिर में फुलडोल उत्सव मनाया जाता है। फूलों से पूरे मंदिर को सजाया जाता है। ये जो फुलेरा द्विज है दूज है, वो अबूझ मुहूर्त है, क्योंकि इसके बाद होलाष्टक लग जाता है। तो इस दिन ज़्यादा से ज़्यादा शुभ कार्य, शादी आदि हम कर सकते हैं, जिसके लिए मुहूर्त देखने की ज़रूरत भी नहीं है। और इसके साथ साथ फागुन मास की जो शुक्ल पक्ष की एकादशी है, एक विजया एकादशी, कृष्ण पक्ष की एकादशी, आमल की एकादशी तथा फागुन मास की पूर्णिमा को आ रहा है रंगों का हरा भरा त्योहार होली, होली का दहन और इसके दूसरे दिन आता है धुलेटी। इस तरह से पूरा का पूरा फागुन मास तीज त्योहारों से भरा है। आइए जानते हैं फागुन मास में करने वाले कुछ विशेष उपाय। सबसे पहले तो हम भगवान कृष्ण की, यदि आपके घर में भगवान श्री कृष्ण लड्डू गोपाल की मूर्ति है तो पूरे महीने भगवान श्री कृष्ण को या लड्डू गोपाल को आप अबीर और गुलाल अर्पित अर्पण करें, जिससे आपके दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनी रहेगी। जिस दंपति को अच्छे संतान की अपेक्षा है वो लड्डू गोपाल का जो मूर्त है उसे रोज नए नए कपड़े पहनाए, नए नए इत्र लगाए, खास करके पलाश के फूलों से उसे संवारे और पूरे मंदिर को आप तरह तरह के फूलों से इस महीने सजा सकते हो, जिससे भी घर में नई ऊर्जा का संचार होता है। जो लोग आर्थिक उन्नति चाहते हैं वो इस महीने पूरे महीने माता पार्वती को लाल चीज़ों का भोग लगाए तथा माता लक्ष्मी को गुलाब का फूल और गुलाब का इत्र लगाए। जो महिला है अखंड सौभाग्यवती का आशीर्वाद पाना चाहती है वो माता पार्वती को लाल चीजें लगा के उसका लाल चीज़ों का भोग लगा के अखंड सौभाग्यवती गर्भवती रहने का आशीर्वाद माता पार्वती से ले सकती है। इस तरह से छोटे मोटे उपाय करके फागुन मास में आप सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद पाए। स्पेशली जब फागुन मास की पूर्णिमा आती है तब घर में जितने भी देवी देवता है उसे अबीर गुलाल लगाए, खुद भी फूल फूलों का गहने पहने, भगवान को भी फूलों के गहने से सजाए और पूरे घर में नई ऊर्जा का संचार करे। फागुन मास में भगवान श्री कृष्ण आपकी, आप पर कृपा बनाए रखे, इसी शुभकामना के साथ जुड़े रहिए मेरे साथ Divy HOME में। तब तक के लिए नमस्कार।